नमस्कार दोस्तों तो कैसे हैं आप दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा हल्दी और सहिद एक साथ खाने के पांच भेतरिन फाइदे के बाड़े में दोस्तों हल्दी और सहिद ये दोनों ही चीजे पुरने समय से और सोधी के रूब में प्रयोग किये जारती रही है और सेहत से जुरे इसके कई फाइदे भी है हल्दी और सहथ को मिला कर खाने से हो सकते हैं कुछ खासला तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखते रहें और हम आपको बताएंगे हल्दी और सहथ को एक साथ खाने के 5 बैतन फाइदे के बारे में नमबर एक हल्दी और सहथ का मिश्रन साथ सम्मंदी समस्याओं का बड़िया समदान है समस्या होने पर इस मिश्रन का सेवन दिन में तीन बार आधा चम्मच की मात्ता में करे एक सब्ता तक इसे लेना फायदामंद होगा नमबर दो अगर आप निन में रप्त चापके मरिज हो तो हल्दी और सहथ का यह मिश्रन आपके लिए लाप करी है लेकिन इसके अत्तदिग मात्ता में प्रयक से बचे नमबर तीन डाइवेटिज के मरिजों के लिए भी यह मिश्रन लाप प्रद है खास तोर से आमले के रज के साथ इसका सेवन करने से मद्युमे के सर में कमी आती है सिर्फ हल्दी का प्रयक भी सुगर को नियंतित करता है नमबर चाड़ शर्दी जो काम की समस्या होने पर सहिद और हल्दी की मिश्रन को आधा चमच खाए और कुछ समझ तक पानी ना पिए आप चाहे तो इसके साथ तुलसी का प्रयक भी कर सकते हैं भोजन करने के बाद हल्दी का सेवन किड्नी और फेप्रो के लिए फायदमन्थ होता है नमबर प्माच तुचा की समस्या हो जैसी जाईया जूरिया धाग धब्बे आधी से छुटकारा पाने के लिए आप हल्दी सहिद और गुलब जल को एक साथ मिक्स करके लेब बनाए और चहरे पर तब तक लगाए जब तक यह हल्का सूखना जाए इसे गुन-गुने अगर आपको हमारा इस वीडिओ अच्छे लगे तो लाइक आत्स्यात जरूर करें और आज़े आने बाले और ही वीडियो इसको देखने के लिए हमारे इस चैनल के लिए टेक केर